आपकी पोएम ग्लास 6 and 30 इंग्लिश हनी सकल दा क्वेरल इट इस मोस्ट इंपोर्टेंट फॉर ब्रदर एंड सिस्टर दो क्वेरल ऑल्थो सम्थिंग दे में नॉट इवन बी एवल तो से वाई दे क्वेरल ठिक है तो यह भाई बेहन जो होते हैं उनमें ग्वेरल का मतलब होता है यहाँ पर लड़ाई तो लड़ाई करना एक कॉममन सी बात होती है और कभी कभी यह भी नहीं हमें नहीं पता होता की लड़ाई क्यों हो रही है और किते समय तक यह quarrel चलती है लड़ाई चलती है यह हमें नहीं पता चलता तो यहाँ पर पड़ते हैं तो यहाँ पर बताए गया एक sister क्या बोल रही है कि उसके क्या होई quarrel उसके भाई के साथ लड़ाई हुई और उसे यह नहीं पता कि किस बात पर लड़ाई हुई कि एक के बाद एक चीज से क्या हुआ चीज से निकलती रही आगे मतलब लड़ाई बढ़ती रही एक से एक चीज आगे जूडती रही और फिर यह लड़ने लग गए जो लड़ाई का स्टार था वो कैसे था बहुत हलका फुलका था पर जो उसका एंड था एंड के था बहुत स्ट्रॉंग मतलब बहुत उनकी जादा लड़ाई हो चुगी थी तो वो क्या कह रहा था कि वो सही है पर उसे क्या पता था गर्ल को कि यह गलत है कि यह गलत है तो एक दूसरे से अब नफरत करने लग गए अब क्या हो गया है आफ्टरनोन से शाम हो चुगी है लड़ते लड़ते तो क्या हो अचानक से क्या हो जो उसका ब्रदर है उसके ब्रदर ने क्या किया उसकी पीट पे मारा थोड़ा ठीक है उसकी पीट पे थप थपाया तो उसका भाई बोलता चलो छोडो अब क्या लड़ना कि हम ऐसे पूरी रात तो नहीं लड़ सकते हैं छोड़ो जो भी था ठीक है I was in the wrong so he was in the right ठीक है तो अब वो क्या कहने लगा कि मैं गलत हूँ या जो भी था छोड़ो अब हम दुबार से अब नहीं लड़ते हैं ठीक है तो क्या बोलते है so he was right अब वो राइट ऐसा ही है तो यह पोएम किसके लिखिया आप आपने किसने लिखिया पोएम इलियनर फरजियों ने को स्टूडेंट्स आपकी पोएम कंप्लीट हो चुकिया है थैंक यू